और बड़ी खबर, दिल्ली विधानसभा सत्र का आज चौथा दिन है और हंगामे की वजह से सत्र को एक दिन के लिए बढ़ाया गया है। आज सुबह ग्यारह बजे सत्र की कार्यवाही शुरू होगी और आज भी सदन में भारी हंगामे के आसार हैं। बीते तीन दिन से विपक्ष और सत्ता पक्ष के बीच भारी हंगामा देखने को मिला है और आज भी कुछ इसी तरह का अनुमान लगाया जा रहा है। उम्मीद यही लगाई जा रही है कि आज भी हंगामा होगा और हंगामा इतना बढ़ा। देखिए, पहले ये सत्र जो है तीन दिन का था, जिसके चलते जो है अब एक दिन और बढ़ा दिया गया है। तो देखना यह है कि आज किस तरह की तस्वीर देखने को मिलती है। दिल्ली विधानसभा का शीतकालीन सत्र लगातार जो है सुर्खियों में बना हुआ है। सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों आमने सामने हैं, हंगामा यहां पर देखने को मिलता है। तो लगातार तीन दिन से यही देखा जा रहा है। आज फिर ग्यारह बजे सत्र की कार्यवाही शुरू होगी और आज भी सदन में भारी हंगामे के आसार हैं। बीते तीन दिन से विपक्ष और सत्ता पक्ष के बीच भारी हंगामा देखने को मिला। ज्यादा जानकारी के लिए जी मीडिया संवाददाता दिल्ली से बलराम पांडे फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। बलराम, आज चौथा दिन है, यानी एक दिन और बढ़ाया गया है सत्र का, क्या उम्मीद लगाई जाए आज?
बिल्कुल, देखिए आज सत्र का चौथा दिन है और जिस तरीके से सदन के अंदर कामकाज चल रहा था उसको देखते हुए एक दिन के लिए सदन को बढ़ाया गया है और माना जा रहा है कि आज कई अहम मुद्दों पर चर्चा होगी, महिला सुरक्षा को लेकर के चर्चा होगी और जिस तरीके से कल सदन में हंगामा हुआ था और जिस तरीके से जी एस टी संशोधन बिल उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने पेश किया था और सर्वसम्मति से पास हुआ था, तो आज भी कई रिपोर्ट उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की तरफ से सदन के अंदर पेश की जाएगी और साथ ही बजट को लेकर के भी चर्चा होगी कि किस तरीके से दो हज़ार तेईस में सरकार विकास कार्य करेगी, किन किन विकास कार्यों में क्या बजट होगा, इसके इसको लेकर के भी चर्चा की जा सकती है। लेकिन जिस तरीके से विपक्ष लगातार सदन के अंदर हंगामा कर रहा है और जिस तरीके से जो जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं वो सदन के पटल पर नहीं आ पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आज भी जो विपक्ष है वो किसानों के मुद्दे पर सरकार को घेरने की कोशिश करेगा और जिस तरीके से पिछले तीन दिनों से लगातार विपक्ष सदन के अंदर हंगामा कर रहा है, तो आज भी हंगामे के आसार हैं और एक बार फिर हंगामे की भेंट सदन चढ़ सकता है। इस तरीके की तस्वीरें भी देखने को मिल सकती हैं। लेकिन जिस तरीके से कल सरकार हमलावर नजर आई, जिस तरीके से उपराज्यपाल पर उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने हमला बोला और कहा कि जिस तरीके से कामकाज को रोकने की कोशिश अधिकारियों के द्वारा किया जा रहा है, जिस तरीके से विकास कार्यों में अवरोध पैदा किया जा रहा है, उसको लेकर के कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से चर्चा हुई है और सरकार ने इस मुद्दे को बड़ी गंभीरता से रखा कि आने वाले दिनों में जो विकास कार्य हैं वो प्रभावित ना हो, इसको लेकर के हमें ठोस कदम उठाना होगा, क्योंकि दो करोड़ जनता ने हमें चुन करके भेजा है। अगर ऐसे में हम विकास कार्य नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं जो जनता को जवाबदेही है उस जवाबदेही में हम जनता से क्या बताएंगे कि हमें विकास कार्यों को करने नहीं दिया जा रहा है, हमारे विकास कार्यों को रोका जा रहा है। और कई ऐसे मुद्दे हैं जिनको आज पटल पर रखा जा सकता है। झुग्गी झोपड़ी वाला जो मुद्दा है उसको भी आज सदन के पटल पे दोबारा उठाने की कोशिश की जाएगी और कहीं ना कहीं जो जनता से जुड़े मुद्दे हैं उन पर सकारात्मक चर्चा हो, ये कोशिश सरकार की तरफ से होगी। लेकिन अब देखने वाली बात ये होगी कि आखिरकार विपक्ष किस तरीके से सदन की कार्रवाई को चलने देता है और किस तरीके से आज विपक्ष की तरफ से हंगामा देखने को मिलता है। जी।
बिल्कुल, लगातार आप हमारे साथ बने रहिए बलराम, और नजर हम भी इस पर बनाए रखेंगे। आगे अपडेट।